Welcome to ETERNAL STUDY। आज है 1 सितंबर 2020 और 1 सितंबर 2020 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पूरा वीडियो आप एंड तक जरूर देखिए। वीडियो के एंड में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना होगा। अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का ग्रुप मिलेगा, आप जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए। आपको डेली वहाँ से जितने भी वीडियो हमारे बनते हैं आपको उन सभी के पीडीएफ आपको वहाँ से मिल जाएंगे, इंक्लूडिंग Current Affairs। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन ऑफ द डे, कल का क्वेश्चन था, हाल ही में सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने किस नाम से मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास हेल्पलाइन नंबर शुरू किया है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, किरण। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय यानी कि सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट मंत्रालय ने किरण नाम से मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास हेल्पलाइन नंबर शुरू किया है। अच्छा, ये तो नाम हो गया, लेकिन वो नंबर कौन सा है? तो नंबर है one eight double zero five double nine double zero one nine. जितने भी मेंटल प्रॉब्लम आपके अगर किसी व्यक्ति के अगर होते हैं तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कीजिएगा, आपकी समस्या हल किया जाएगा। ये जो है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, इस मामलों के मंत्री कौन है? तो थावर चंद्र गहलोत। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था एकमात्र जया मिश्रा ने इस क्वेश्चन का आंसर दिया था। चलिए आज के क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन, भारत का पहला वुमेन्स ट्रेड सेंटर किस राज्य में खोला जा रहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन है केरल के कोझिकोडे में। इस वुमेन ट्रेड सेंटर में महिलाओं को एक सेफ प्लेटफॉर्म दिया जाएगा, सेपरेट सेफ प्लेटफॉर्म, जिससे कि वो सुरक्षित भी रहें और अपना रोजगार भी प्राप्त कर पाएँ। सबसे पहले इसका जो पर्पस है वो क्या है? तो महिलाओं को भी समाज में पुरुषों के बराबर का अधिकार मिले और जो है यूनाइटेड नेशन का एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, सतत विकास लक्ष्य, उसके माध्यम से जेंडर इक्वालिटी उसको भी रिड्यूस करना, साथ ही साथ सतत विकास जो है महिलाओं का उसको मेंटेन करना। बीजू प्रभाकर सेक्रेटरी हैं development of social justice women and child development, Biju Prabhakar उसके सचिव हैं, इन्होंने इसकी जानकारी दी है। केरल के कोझिकोडे में भारत का पहला वुमेन ट्रेड सेंटर खोला जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, हाल ही में हुए fourteenth India Singapore defence policy dialogue में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है option A doctor Ajay Kumar. Doctor Ajay Kumar ये कौन है? तो वर्तमान में हमारे डिफेंस सेक्रेटरी हैं। अजय कुमार भल्ला हैं गृह सचिव और अजय कुमार हैं डिफेंस सेक्रेटरी।
अच्छा, भारत और सिंगापुर के बीच में एक इंपॉर्टेंट मिलिट्री एक्सरसाइज है सिम्बेक्स, काफ़ी एग्जाम में पूछा गया है। अब बात है सिंगापुर की। सिंगापुर की कैपिटल क्या है? तो सिंगापुर सिटी, और सिंगापुर की करेंसी है सिंगापुरियन डॉलर, और इसके वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? लिंग लुंग। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, हाल ही में जारी किए गए एवरेज मंथली इनकम पे भारत का स्थान कौन सा रहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी बहत्तरवां। एवरेज मंथली इनकम उन मामले में भारत बहत्तर नंबर पर लाया। पहले नंबर पे कौन रहा है? तो स्विट्जरलैंड रहा है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अगर इस चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, ताकि डेली मॉर्निंग में आपको Current Affairs का वीडियो जैसे पाँच बजे अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन जाए और आप समय पर वीडियो देख पाए। साथ ही साथ आज ही आपको मंथली अगस्त महीने का मंथली जो Current Affairs होता है इंपॉर्टेंट वो भी आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा आज ही। तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो आपको सारे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। अगला क्वेश्चन है question number fourth, BRICS game 2021 किस देश में आयोजित होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन है इंडिया। ब्रिक्स 2021 गेम्स, ये खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 कहाँ होगा? तो हरियाणा में। उसी के साथ ब्रिक्स गेम 2021 को कराए जाने की घोषणा की है किसने? भारत के जो खेल मिनिस्टर हैं किरण रिजिजू, उन्होंने इसकी घोषणा की है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, भारतीय मूल की पहली ब्रिटिश महिला जिन्हें मेमोरियल ब्लू प्लेक से सम्मानित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन है नूर इनायत खान। ये कौन है? तो ये सिंपल भाषा में जाने स्पाई। तो वर्ल्ड वार सेकेंड में ब्रिटेन की तरफ से ये स्पाई थे। अच्छा, पहली महिला, विश्व की पहली महिला है जिन्होंने वायरलेस ऑपरेट किया था, या फिर ये बोले विश्व की पहली महिला वायरलेस ऑपरेटर कौन है? तो नूर इनायत खान। गायत्री कुमार, गायत्री कुमार हैं ब्रिटेन में भारत के हाई कमिश्नर हैं। प्रीति पटेल, प्रीति पटेल है कौन है? तो होम मिनिस्टर हैं ब्रिटेन के कैबिनेट में। गीता गोपीनाथ, ये भी भारतीय मूल की हैं, आईएमएफ में सेक्रेटरी हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में किस भारतीय बैंक को Brandon human capital management excellence award से सम्मानित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी एसबीआई। अब बात है एसबीआई की, तो एसबीआई की कैपिटल कहाँ है? एसबीआई की, एसबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो हेडक्वार्टर है महाराष्ट्र के मुंबई में है। इसके वर्तमान में चेयरमैन है रजनीश कुमार। अच्छा, ये जो Brandon human capital management excellence award दिया क्यों गया? तो एक इनिशिएटिव था एसबीआई का, नई दिशा, उस इनिशिएटिव से प्रेरित होकर ये Brandon human capital management excellence award SBI को दिया गया है। अगला क्वेश्चन है question number seventh, pensioners corner mobile app किसने लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन है central industrial security force CISF। इनके जितने भी वर्तमान में कर्मचारी हैं, ठीक है, उनके पेंशन के बारे में रख रखाव ये पेंशनर कॉर्नर मोबाइल ऐप करेगा। अच्छा, CISF यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में, इसके वर्तमान में डायरेक्टर जनरल हैं राजेश रंजन। अगला क्वेश्चन है question number eight, question number eight, हाल में चाइना ने advance type zero five four class एडवांस क्लास है, जहाज किस देश के नेवी को समर्पित किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी पाकिस्तान। अब बात है चाइना और पाकिस्तान दोनों की, तो दोनों की बात करते हैं। पहले पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान की कैपिटल है इस्लामाबाद, पाकिस्तान की करेंसी है पाकिस्तानी रुपी और वर्तमान में उसके प्रधानमंत्री हैं इमरान खान। चाइना, चाइना के कैपिटल का है तो चाइना की कैपिटल है बीजिंग, उसकी करेंसी है रेनमिनबी और उसके वर्तमान में प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, एच वसंत कुमार का हाल में निधन हुआ है, ये कौन थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी पॉलिटिशियन। तमिलनाडु का कन्याकुमारी लोकसभा क्षेत्र है, वहाँ से ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी कि एमपी थे। ये फाउंडर हैं, फाउंडर एंड चेयरमैन थे वसंत एंड कंपनी के। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10, हाल ही में पुरुषोत्तम राय का निधन हुआ है, ये कौन थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए कोच यानी कि एथलेटिक्स कोच। इनको 2020 में द्रोणाचार्य पुरस्कार देने का घोषणा किया गया था। अच्छा, द्रोणाचार्य जो अवार्ड है, द्रोणाचार्य अवार्ड दो कैटेगरी में मिलता है, एक तो लाइफ टाइम कैटेगरी, एक है जनरल कैटेगरी। तो इनको मिला था लाइफ टाइम कैटेगरी में 2020 में, लेकिन कार्डियक अरेस्ट के वजह से हाल में इनका निधन हो गया। अच्छा, कोच, एथलेटिक्स कोच थे, नेताजी इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स से एथलेटिक में डिप्लोमा किए हुए थे। इन्होंने 1974 में, पुरुषोत्तम राय ने 1974 में कोचिंग करियर शुरू किया था। 1987 वर्ल्ड कप में एथलेटिक्स, ये जो थे 1987 में वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय भारतीय टीम को कोच किया था। ठीक है, 1988 में Asian track and field championship जो हुआ था उसमें भी इन्होंने कोचिंग की हुई थी। जितने भी खिलाड़ी थे एशियन ट्रैक एंड फील्ड के उनको कोचिंग के दिया हुआ था। एसीएफ गेम्स जो था 1999, उसमें इन्होंने एज ए कोच की भूमिका निभाया था। अच्छा, इनको जो है Dronacharya 2020 life time achievement award, life time की कैटेगरी में द्रोणाचार्य अवार्ड 2020 इनको प्राप्ति हुआ था। तो कल ही मैंने बताया था द्रोणाचार्य लाइफ टाइम जो अचीवमेंट अवार्ड है उसमें क्या था, पहले 5 लाख का राशि था, अब उसको बढ़ा के 15 लाख कर दिया गया है और रेगुलर में भी 5 था, 10 कर दिया गया है। तो आप इंपॉर्टेंट नाम है, एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस ज़्यादा है। अगला क्वेश्चन है question number 11, pitching it straight किताब के लेखक कौन है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन है गुरुचरण सिंह। को ऑथर हैं इसके एम एस अनिकृष्णन, को ऑथर हैं एम एस अनिकृष्णन। गुरुचरण सिंह ये कौन है? तो गुरु, गुरुचरण सिंह जो है इंडियन क्रिकेट टीम के फॉर्मर कोच थे। ठीक है, इनको 1987 में द्रोणाचार्य अवार्ड मिल चुका है। अगला क्वेश्चन है question number twelfth, international day against nuclear test कब मनाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी 29 अगस्त। तो 29 अगस्त को एक और इंपॉर्टेंट डेट था, क्या? नेशनल स्पोर्ट्स डे, और एक और है international day against nuclear test. अच्छा, ये जो है international day against nuclear test ये मनाया क्यों जाता है? तो मनाया जाता इसलिए जाता है कि न्यूक्लियर टेस्ट कोई भी देश ना कर पाए, न्यूक्लियर बम जो है उससे काफ़ी लंबे समय तक प्रभाव रहता है। अगर एक बार कहीं गिरता है, जैसे कि हिरोशिमा और नागासाकी पर भी गिरा था, तो उसी से रिलेटेड आप कनेक्ट कर सकते हैं। 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया जाता है। अभी भी अभी भी वहाँ के लोग जो हैं दिव्यांग पैदा होते हैं, इतने लंबे समय तक इसका इफेक्ट रहता है। तो ये ना हो, कोई भी देश इसको टेस्ट ना करे आगे, तो इसके लिए एक ट्रीटी साइन होती है, उसी के लिए international day against nuclear test मनाया जाता है 29 अगस्त को, कि कोई और देश न्यूक्लियर टेस्ट छुप छुपा कर ना करे। इसकी निगरानी करता है CTBTO, यानी कि comprehensive nuclear test ban treaty organisation. इसका हेडक्वार्टर जो है वो है ऑस्ट्रिया के वियना में। इसके एग्जीक्यूटिव जनरल कौन है? तो लेसिना जर्बो। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13, मेजर ध्यानचंद विजय पथ योजना किस राज्य ने शुरू किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के जो डिप्टी सीएम है केशव प्रसाद मौर्य ने, उन्होंने इसकी घोषणा की है मेजर ध्यानचंद विजय पथ योजना। अच्छा, ये जो है योजना जो है, इसके इस योजना के तहत <clears throat> सड़क का निर्माण होगा। जितने भी यूपी सरकार के यूपी राज्य से अब तक इंटरनेशनल खिलाड़ी उत्तर प्रदेश से उभर के आए हैं या फिर निकले हैं उत्तर प्रदेश से, वर्तमान में हो या फिर रिटायर कर गए हैं, टोटल 19 खिलाड़ी, अंतर्राष्ट्रीय 19 खिलाड़ी किसी भी स्पोर्ट्स के हो सकते हैं, उनके घर तक सड़क बनाया जाएगा। उनमें से एक सड़क का नाम होगा चेतन चौहान के नाम पे। चेतन चौहान कौन है? तो इंडियन फॉर्मर क्रिकेटर थे, इंटरनेशनल क्रिकेट प्लेयर थे भारतीय टीम के, और वो फॉर्मर लोकसभा सांसद भी थे। कहाँ थे? यूपी कैबिनेट में, यूपी कैबिनेट में मिनिस्टर भी थे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, भारत ने म्यांमार से सटे इंडियन म्यांमार बॉर्डर के विकास के लिए कितने मिलियन डॉलर रुपया म्यांमार को दी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन है 5 मिलियन डॉलर। भारत ने म्यांमार को 5 मिलियन डॉलर का ऋण दिया है। अच्छा, म्यांमार, म्यांमार से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि म्यांमार का पुराना नाम क्या है? तो म्यांमार का पुराना नाम था बर्मा। अब अगला क्वेश्चन है यानी कि क्वेश्चन ऑफ द डे, इक्यावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन है, ऑप्शन ए है गोवा, मुंबई है, कोलकाता है और मेघालय है। तो जो इसका राइट आंसर है आप जाइए कमेंट कीजिए आंसर में। साथ ही साथ अगर वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और जितने भी आपके स्टडी रिलेटेड फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप हैं उनमें शेयर ज़रूर कीजिए। अगर कोई कमी हो तो आप कमी को डायरेक्ट जाके कमेंट में या फिर टेलीग्राम या इंस्टाग्राम कहीं पे जाके आप क्वेश्चन पूछ लीजिए। किसी भी क्वेश्चन या किसी ऑप्शन में आपको कन्फ्यूजन हो तो। Thanks for watching.